Hello friends, welcome to the official YouTube channel of M of official. Friends, BHU previous years papers में आज हम उपस्थित हैं लेकर b.ed MATHEMATICS का, b.ed bachelor of education. ये मैथमेटिक्स का पेपर है जो कि कंडक्ट किया गया था 2017 में। सो फ्रेंड्स, आइए इस पे बात करते हैं कि इसमें किस तरह के क्वेश्चंस हैं और क्वेश्चन का लेवल क्या है, इजी है, मॉडरेट है, हाई है, और कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आए हुए हैं और कौन कौन सा पोर्शन आपको तैयार करना होगा इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले इसमें आपको इंस्ट्रक्शंस मिलेगा कि आपका जो क्वेश्चन बुकलेट है आप उसे दस, तीस मिनट के अंदर आप उसे चेक कर लें कि वो सही है या नहीं है, या कोई पेज फटा है या कैसा है, उसको चेक कर लें। इसके साथ कोई भी चीट या फिर कोई डिजिटल चीज़ आपके पास नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे पूरा का पूरा इंस्ट्रक्शंस है, आप इसको विधिवत पढ़ लेंगे। इसके बाद आपको रफ पेज मिलेगा। रफ पेज मिलने के बाद जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो ये चीज़ है, नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस। यहाँ पे नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस होंगे हंड्रेड और एक क्वेश्चन का जो मार्क होगा वो होगा तीन मार्क का। तो सिंपल सी बात है, जो टोटल पेपर होगा वो तीन सौ नंबर का होगा। इसके साथ इसमें निगेटिव मार्किंग भी है जो कि है माइनस वन। आप गलत करेंगे तो आपका एक नंबर माइनस होगा। सो फ्रेंड, ये पूरा जो है कि पैराफर्नेलिया रहा कि आपको कैसे करना है। टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस हैं और एक क्वेश्चन तीन नंबर का है, उसके साथ उसमें नेगेटिव मार्किंग भी है। सो आपको बहुत ध्यान से इस पेपर को देखना होगा। आइए देखते हैं कि इसके क्वेश्चंस कैसे हैं। ईजी है, मॉडरेट है या फिर हाई है, या फिर क्वेश्चंस कहाँ से पूछे गए हैं। आइए सबसे पहले सेक्शन ए, सेक्शन ए में जो क्वेश्चन है वो पहला क्वेश्चन ये है कि एक छात्र अपने अध्यापक से एक प्रश्न पूछता है और उसका अध्यापक उत्तर देने में सक्षम नहीं है, तो अध्यापक को क्या करना चाहिए? उसे यह कहना चाहिए कि वह उसका उत्तर मंत्रणा के बाद देगा, उसे छात्र को डांटना चाहिए, उसे कहना चाहिए कि प्रश्न बेकार का है, उसे छात्र से कहना चाहिए कि उस प्रश्न उसके स्तर का नहीं है। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो पहला होगा, पहला ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद अगर कह रहा है कि which which one is not true for a teacher, एक अध्यापक के लिए क्या सत्य नहीं है। अध्यापक अपनी कक्षा का नेता होता है, अध्यापक अपनी कक्षा का व्यवस्थापक होता है, अध्यापक अपनी कक्षा का अधिनायक होता है, अध्यापक अपनी कक्षा में अधिगम सुसाध्य बनाने वाला होता है। So the option, the correct option is option number four. So friends, इस तरह के क्वेश्चन आएंगे जो शुरुआत के होंगे। आप थोड़ा सा भी अगर जो है कि इस पर फोकस करेंगे तो इसको आराम से आप कर सकते हैं। मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप जो सी टेट की एक बुक आती है आप उसको ले लीजिए और उसकी तैयारी, मतलब उसको बस पढ़ भर लीजिए, एक बार एक नज़र उसको आप पढ़ लेंगे तो ये आपके लिए काफ़ी बेहतर हो जाएगा। वहाँ से क्वेश्चंस मिल जाएंगे। इसी तरह question number three, question number four, five, six. Discipline, अनुशासन का तात्पर्य क्या है? सख्त व्यवहार, आज्ञाकारिता, कठोर दंड या फिर नियमों के अनुसार। तो बड़ा सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन है, तो फोर्थ ऑप्शन इसका जो होगा वो करेक्ट होगा। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की मोहन क्लास फोर्थ का एक छात्र है जो दृष्टिबाधित है, उसे निम्न स्तर के कार्य के लिए माफ़ कर देना चाहिए, दैनिक सामान्य कार्यों के लिए मित्रों तथा अभिभावकों की सहायता मिलनी चाहिए, श्रव्य सीडी की सहायता मिलनी चाहिए तथा समान व्यवहार किया जाना चाहिए। तो इसके लिए जो ऑप्शन नंबर सेकंड है वो करेक्ट है। इसी तरीके से फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एट है, एट नाइन टेन, फिर उसके बाद इलेवन, ये जो है आपका थोड़ा सा पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया है। मतलब मैं कह सकता हूँ कि आप को आपको हल्का फुल्का पॉलिटी उसके साथ साथ करंट अफेयर्स और जीके, इन तीनों पर ध्यान रखना होगा। मैं लिख देता हूँ polity, GK and current affairs. मैं सी ए लिख देता हूँ बिकॉज आप क्लियर हो जाएंगे कि करंट अफेयर्स की बात हो रही है। इसके साथ ही आप अगर एन सी ई आर टी पढ़ रहे हो तो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक ज़रूर पढ़ लें, वो एम्पल है, बहुत है उसके लिए, उससे ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद जो है कि थर्टीन फोर्टीन है क्वेश्चन है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना क्या एम नहीं है उसका, तो ये सब सारी चीज़ें हैं। अगर आप करंट अफेयर्स पढ़ते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि BHU Banaras Hindu university का अगर आपको कोई भी एग्ज़ाम निकालना है तो आप सबसे पहले करंट अफेयर्स से अप टू डेट रहिए। आपको करंट अफेयर्स पढ़ना ही होगा, जिसका फ़ायदा आपको मिलेगा। इसके बाद question number sixty fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, यहाँ तक चीज़ें वही हैं। उसके बाद थोड़ा सा आपको रीजनिंग भी देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, ये क्वेश्चन रीजनिंग से रिलेटेड है, तो आपको थोड़ा सा रीजनिंग पे भी अपनी पकड़ बनानी होगी। फिर question number two, it is belong to reasoning. Twenty three, ये एप्टीट्यूड का क्वेश्चन है, तो एप्टीट्यूड के लिए आप आर एस अग्रवाल ये ले लीजिए और इससे तैयार कर लीजिए। फिर twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, ये सब इसमें एप्टीट्यूड और रीजनिंग दोनों मिक्सअप हैं, आप देख सकते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी के बाद आपका सेक्शन ख़त्म हो जाता है। फिर हम लोग बात करेंगे सेक्शन बी पे।
सेक्शन बी में आपको थोड़ा सा मैथ्स मिलेगा, क्योंकि ये जो पेपर है वो b.ed MATHEMATICS का है, तो यहाँ पे आपको सेक्शन बी में मैथ्स हल करना होगा। तो आप, अ, ये करें कि आपके पास समय बहुत ज़्यादा तो होगा नहीं, सो सबसे पहले आप सेक्शन ए कर लें और उसके बाद सेक्शन बी पे आएँ। क्वेश्चन नंबर 31, 32 और ये सब जो, अ, लेवल है क्वेश्चन का वो भी बता दूँ आपको। आप एन सी आर टी ले लें और क्लास 11 और क्लास ट्वेल्थ, बस ये दोनों क्लासेस का आप मैथ्स लगा लीजिए, ये एग्ज़ाम निकल जाएगा। कहीं ऐसा भी हो सकता है कि आप इस एग्ज़ाम में टॉप कर जाएं, क्योंकि क्वेश्चन सिंपली वहाँ से ही उठते हैं जहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ। सो इस बात को आप ध्यान दें। क्वेश्चन नंबर 31, 32, 33, इसके बाद पूरा का पूरा ये सब के सब जो है 38, 39, 40, 41, 42, 44, 45, 47, ये सब के सब जो है कि वहाँ से ही आपको मिल जाएंगे। आपको इसके लिए ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होगी। हाँ, ये मैं आपको बता देता हूँ कि इसके लिए आपको तैयार क्या करना होगा। ये इसके लिए आपको तैयार करना होगा probability, mensuration, calculus, coordinate geometry, इसके साथ आप, अ, लिमिट्स एंड कंटिन्यूटी, कैलकुलस में ही आपको डिफ्रेंशिएशन मिलेगा, इंटीग्रेशन मिलेगा। इसके साथ ही एक चीज़ और है, नाम इनका इज्जत से लेना चाहिए, ट्रिग्नोमेट्री। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ट्रिग्नोमेट्री अगर आपका तैयार है तो आप मैथ्स के, अ, जो कि आधे से अधिक क्वेश्चंस को आप ऑप्ट कर सकते हैं। इसके बाद एक और probability, it is most important, so ये आपको ध्यान में बना के रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 68 जो प्रोबेबिलिटी का है, 69 आपको मिलेगा इक्वेशंस का। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे आपको टू वेरिएबल इक्वेशंस तैयार करने होंगे, इसके साथ ही आपको इन इक्वेशंस भी तैयार करने होंगे। लीनियर भी आप तैयार कर सकते हैं, it is very important. And we have to move the next question, that is question number 71। कह रहा है कि एक गेंद कमरे की छत से गिरती है और फर्श पर दो बार उछलकर छत की ऊंचाई के आधे तक पहुंचती है, इसका प्रत्यानयन गुणांक बराबर होगा। तो इसका प्रत्यानयन गुणांक, अ, वाला ये जो क्वेश्चन है ये आपका फिजिक्स से रिलेटेड है। तो अगर आपका, अ, क्लास ट्वेल्थ में फिजिक्स रहा हो, मे बी फिजिक्स तो ज़रूर रहा होगा, चाहे आप बायो स्ट्रीम से हो चाहे, अ, किसी भी स्ट्रीम से, अगर मैथमेटिक्स आप भर रहे हैं तो सिंपल सी बात है, मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री रहा होगा, तो इस क्वेश्चन को आप आराम से ऑप्ट कर सकते हैं। इसके बाद next question is question number 72 which is related to circle.
कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आपको सर्कल मिला होगा, पैराबोला मिलेगा, एलिप्स मिलेगा, तो ये सब सारी चीज़ें मिलेंगी, वहाँ से आप इसको तैयार कर सकते हैं। इसके बाद कह रहा है the term independent of x in the expansion, ये एक्सपेंशन है, एक्सपेंशन आपको एन सी आर टी में मिल जाएगी या फिर आप आर एस अग्रवाल देखें। फिर sum of n terms, it is very important question, ये आपको मिलेगा ए पी में। ए पी का मतलब अरुण प्रजापति नहीं है, arithmetic progression, it is very important chapter which is related to algebra. So आपको ये तैयार करना है। यहाँ पे मैं आपको और बता दूँ, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन के बाद आप जीपी भी तैयार करें। Arithmetic progression, geometrical progression and the second one is HP. HP means not Himachal Pradesh, it is harmonic progression. So ये आपको तैयार रखना, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आप इसके बाद आगे बात करते हैं, ये मैट्रिक्स, मैट्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप तैयार करें। फिर है कुछ क्वेश्चंस आपको लॉग के भी देखने को मिलेंगे, आप तैयार कर सकते हैं। अगर आप आर एस अग्रवाल पढ़ रहे हैं तो आप आराम से इसको कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। After it we have to move the second question, that is question number 78। ये क्वेश्चन आपको मिला है कैलकुलस से और इसके साथ साथ आपको ये मिल जाएगा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी। ये question inverse trigonometric function ITF का है, क्वेश्चन नंबर 79 जिसकी हम बात कर रहे हैं। फिर इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 80, फिर 81, ये फंक्शंस का क्वेश्चन है लिमिट वाले का, मैंने आपको बताया ये चैप्टर में शुरुआत में होगा, तकरीबन लेसन 1 या लेसन 2 होता है ये। फिर 81, 82 है, फिर 83 है, ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का क्वेश्चन है ये। इसके बाद 84, 85, 86, ये सब के सब मैथ्स के क्वेश्चन है। तो अगर फ्रेंड्स मैथ्स आपका बेहतर है तो आप इसको आराम से ऑप्ट कर सकते हैं, ये ध्यान देने वाली बात है। टोटल 98, 99, 100 ये सारे क्वेश्चंस यहाँ पे ही है। इसके बाद फिर आपको रफ पेज मिल जाएगा। मैं यहाँ कुछ थोड़ा सा लिख देता हूँ आपको। इस पेपर में टोटल दो सेक्शन थे, सेक्शन ए में 30 क्वेश्चन थे, इसमें टोटल 70 क्वेश्चन थे। ये आपको जीके, करंट अफेयर्स या पॉलिटी या जो भी कह लें वहाँ से चीज़ें मिली, लेकिन ये टोटली मैथ्स था। तो ये फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट है, आप इस चीज़ को ज़रूर देखें। सो फ्रेंड्स ये वीडियो रहा जो है कि b.ed MATHEMATICS का। आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अभी तक केवल आप वीडियो देख रहे हैं, चीज़ों को सीख रहे हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे दोस्त मैं आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इसी चैनल पे बी एच यू की सारी इन्फॉर्मेशन वन से लेकर के हंड्रेड तक, एट से लेकर के जेड तक सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली हैं। सो प्लीज़ अपडेट रहें आप। और b.ed MATHEMATICS का और b.ed का मैं और भी वीडियोस अपलोड करने वाला हूँ जल्द ही जल्द, सो हमारे साथ बने रहें। Thank you.